Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर फोर का लेक्चर नंबर टू, ठीक है ना, जहां हम लोग पढ़ रहे थे यूनिट ऑपरेशंस के बारे में। उम्मीद है यूनिट ऑपरेशन का टर्म क्लियर का क्लियर हो चुका होगा, दिमाग में आ गया होगा अच्छे से। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, पहले चैप्टर हम लोगों ने क्या कर दिया था, पिसाई कर ली थी, है ना। जब पिसाई की थी तो हमें प्रोडक्ट मिल गया था। अब जाहिर सी बात है उस प्रोडक्ट में कुछ पाउडर फॉर्म में होंगे, कुछ बड़े पार्टिकल्स भी होंगे, हर एक चीज की होगी। तो यहां पर हम लोग क्या कर रहे हैं, अब उसी साइज को अब क्या करेंगे, उसमें साइजेस को सेपरेट करेंगे, अलग अलग कर देंगे, ठीक है ना। बात समझ में आई? तो लेक्चर लिंकअप रहेंगे। तो हमने क्या किया, पहले पिसाई कर ली है पहले लेक्चर में, ठीक है, और इस लेक्चर में हम लोग अब सभी पार्टिकल्स को अलग अलग करेंगे कि पीसने पर हमें डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के पार्टिकल मिले होंगे, महीन महीन टाइप के, उनको अब हम अलग करने वाले हैं। तो पार्टिकल जो हम लोग साइज को अलग करेंगे, कई कैटेगरी में हम लोग देखते हैं, उसे पढ़ते हैं, लेकिन हमारे कोर्स में क्या है, जो पाउडर है उसको हमें अकॉर्डिंग आईपी लेके चलना है, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग हमें चीजों को समझना है और उसी के अकॉर्डिंग हमें यहां पर उनको क्लासिफाई करते हुए पढ़ना है, यही अपने कोर्स में है, ठीक है। तो देखो size separation क्या चीज है ये। अब क्या कह रहा है size separation, मैंने क्या कहा, क्योंकि फिजिकल चेंजेस आ रहे हैं, पहले मिक्सचर था उसको हम अलग अलग कर देंगे। तो size separation is a unit operation, ठीक है, that involve the separation of mixture. यहां पे क्या, मिक्सचर को हम अलग अलग करेंगे of various sizes, sizes, various size particles into two और मोर पोर्शन। अलग अलग साइज के पार्टिकल होंगे, उसमें जितने पार्टिकल बन पाएंगे दो या दो से ज्यादा, हम उसमें अलग अलग कर देते हैं उसे by means of screening surface, है ना। हम लोगों ने जब पहले लेक्चर में जब बॉल मिल और हैमर मिल से क्या किया था, हमारे पास वहां पे जालियां लगी हुई थी, उस जाली में से भाई मान लो जाली का साइज इतना है, ठीक है, तो इतना बड़ा पार्टिकल भी आया होगा, छोटा पार्टिकल भी आया होगा, जो बुरादा बन गया होगा वो भी आया होगा, है ना, अलग अलग साइज के पार्टिकल आ गए होंगे। अब फाइनली क्या है, हमारे पास खास तरह की छलनियां होती हैं, क्योंकि अब ये पार्टिकल और छोटे तो होंगे नहीं, अब कोई पीसने वाली चीज तो है नहीं, ठीक है। अब हमारे पास एक खास तरह की छलनियां होती हैं, ठीक है, इस तरह से खास तरह की छलनियां होती हैं, इनके साइजेस होते हैं, छानते हैं हम लोग और वो सब सेपरेट होते हुए अलग हो जाते हैं हमारे पास, ठीक है। तो by means of screening surface, ये स्क्रीनिंग सरफेस होता है। Size separation is also known as sieving, छानना, सीव मतलब छानना, सीव मतलब छलनी, सीविंग मतलब छानना, क्लासिफाई करना और स्क्रीन करना, ठीक है ना। इसको एक और वर्ड बोला जाता है, सिफ्टिंग भी शायद होता है, ठीक है, एक वर्ड होता है सिफ्टिंग, ठीक है ना, ये भी वर्ड इस्तेमाल होता है। तो this technique is based on physical differences between the particle. यहां पे फिजिकल डिफरेंस है, एक का साइज बड़ा है, एक का छोटा है, एक का मीडियम साइज है, such as size, shape and density, ये सब इनका क्या होता है, अलग अलग होता है। तो ध्यान रखना, जो size separation है, जब हम सीविंग करेंगे वो साइज, शेप और डेंसिटी इन तीनों पर डिपेंड करेगा, ठीक है। यही सब तुम्हारे छोटे छोटे वन मार्क्स क्वेश्चन बन के तैयार होंगे। आगे आए, Objective of size separation, size separation का ऑब्जेक्टिव क्या है? वही ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, to improve the mixing of powder, जिससे कि हमारे पास महीन वाले पाउडर अलग हो जाए, बड़े वाले पाउडर अलग हो जाए, है ना, हर टाइप का पाउडर छट जाए तो मिक्सिंग आसानी से हो। To determine particle size for the production of tablet and capsule, ये सबसे बड़ा मेन ऑब्जेक्टिव है। हमें कैप्सूल बनाना है, टैबलेट बनाना है या कोई पाउडर फॉर्म की दवा तैयार करनी है तो उसके हिसाब से हमें साइज चाहिए होता है। Qual-, uh, quality control raw material, raw material quality control करने के लिए, to improve the solubility and stability of particle during production. Production के तरह, दौरान जब प्रोड्यूस कर रहे होते हैं, दवाइयां बना रहे होते हैं, अगर घोलना है, सॉल्युबिलिटी और जो स्टेबिलिटी है उसको भी हमें यहाँ पर देखना होता है, तो साइज का बड़ा उसके ऊपर फर्क पड़ता है। अब different method of size separation, ये अपने कोर्स में नहीं है लेकिन समझ लो, हमारे में केवल क्या है, सीव, अपने कोर्स में क्या है, सीविंग है, बट सीविंग के अलावा भी कई सारे मेथड होते हैं। द वेरियस मेथड कौन से है, सीविंग छानने वाला हो गया, cyclone separator, ये दोनों अपने कोर्स में है। देन एयर सेपरेटर और इल्यूट्रेशन मेथड, थोड़ा थोड़ा समझ लें इसके बारे में क्या क्या होता है। सीविंग हमें पता है छानना हो गया। The fine powder is separated from the coarse powder by using sieve of desired number, ठीक है। Mechanical sieves are used for this purpose, हमें जिस नंबर की छलनी ले लेंगे, छान लेंगे, बाकी सब निकल जाएगा, वही वाला पार्ट उसके अंदर केवल रह जाता है। The sieve are based on method of agitation, हिलाना, ब्रशिंग, उसके ऊपर रगड़ देते हैं इस तरीके से। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है ना, छलनी लगी होती है, बड़ी तेज तेज घूमता है और उसके अंदर से पार्टिकल निकल निकल के बाहर आते रहते हैं। तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पता ना, जो बाहर की तरफ धक्का मारे, है ना, बस जैसे टर्न लेती है तो हमको बाहर की तरफ धक्का मारते हैं ना, मैंने कहा ना फिजिक्स लगेगी यहाँ थोड़ी बहुत, तो फिजिक्स के टर्म्स आ रहे हैं। एजिटेशन में ऑसिलेशंस, वाइब्रेशन या गायरेशन मेथड, वही गोल गोल घुमाने वाला मेथड आ जाएगा। cyclone separator या डिटेल में पढ़ेंगे पढ़ेंगे क्या होता है। इट यूटिलाइजेस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये इसका क्या आ जाएगा, एक तरह से प्रिंसिपल आ जाएगा, to affect the separation of solid from fluid. अच्छा, फ्लूइड यहां पे बार बार एक टर्म आएगा फ्लूइड। फ्लूइड ध्यान रखना बेटा, फिजिक्स में कोई भी चीज जो फ्लो करती है उसे फ्लूइड कहा जाता है, और दो ही चीजें फ्लो करती हैं, एक एयर फ्लो करती है और एक वाटर फ्लो करता है। तो फ्लूइड का मतलब यहां पर लिक्विड मत समझ लेना, कुछ बच्चे फ्लूइड को लिक्विड समझ के कंफ्यूज कर जाते हैं, ठीक है, जिस दौरान पढ़ रहे होते हैं वो फ्लूइड को लिक्विड समझ लेते हैं। तो फ्लूइड एक्चुअली क्या है, कोई भी चीज जो बहती है उसको हम लोग फ्लूइड कहते हैं। हवा भी बहती है, पानी भी बहता है, तो हम दोनों ही उसके अंदर काउंट करते हैं। लेकिन हमारे जब यहाँ पे cyclone separator है, यहाँ पे हम एयर का यूज करते हैं, ठीक है, इसलिए फ्लूइड का इस्तेमाल किया गया है। And the separation depend on the particle size and density. जो सेपरेशन होगा, अ, cyclone separator के अंदर, पार्टिकल का साइज क्या है और उसकी डेंसिटी क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। देखेंगे अभी इसको हम लोग डिटेल में। The fluid velocity also plays a important role in size separation. जो हवा है उसकी रफ्तार कितनी है वो भी एक बहुत बड़ा रोल यहां पर प्ले करेगी।
Then air separator, again यहाँ पे principle of this centrifugal is centrifugal force, यहाँ पे भी क्या है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, ये दोनों अपने कोर्स में नहीं है। In air separator air movement is obtained by means of rotating disc. अब इसका कॉन्सेप्ट अलग है, यहाँ पे हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएँगे। By controlling the speed of rotation it is possible to vary the size at which, ठीक है छोड़ देते हैं इसको। Elutriation method, it is a process of separating the low density fine particle from the high density. तो केवल इतना ध्यान रखेंगे, एलुट्रेशन में हम लोग लो डेंसिटी और हाई डेंसिटी इनको अलग कर लेते हैं, ये जहाँ ज्यादा हमें डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। चलें आगे, तो अब पढ़ लेते हैं हम लोग official standards for powder according IP. ठीक है, अब आईपी के अकॉर्डिंग, इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग जो पाउडर के साइजेस हैं वो डि-, पाँच भागों में तोड़े गए हैं। क्या कह रहा है, the Indian pharmacopoeia has prescribed standards for powder. Powder के लिए उसने कुछ स्टैंडर्ड्स प्रिस्क्राइब किए हैं, बताए हैं। फार्मास्यूटिकल पर्पसेस फॉर, अच्छा ये यहां पर आ गया, for pharmaceutical purposes the Indian pharmacopoeia specifies five grades of powder which are as under. ठीक है ना, ये तो पॉइंट नहीं आएँगे, पूरी लाइन होगी कि आईपी ने पाउडर्स के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स प्रिस्क्राइब कर रखे हैं और टोटल फाइव कैटेगरीज है यहां पर। पहली कैटेगरी है कोर्स, कोर्स में थोड़ा बड़ा होता है। अच्छा यहां पे आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, समझते हैं बात को। कोर्स पाउडर यहां पर क्या टेन और फोर्टी फोर, ये सीव नंबर है, छलनी का नंबर है। A powder of which all particle pass through a sieve number ten, mesh aperture one point seven mm, काफी बड़ा है, and not more than forty percent through the sieve number forty four, mesh aperture three five five micrometer. ठीक है ना, तो हम यहां पे एक चीज देखेंगे कि जितना छोटा सीव नंबर है उतना बड़ा उसका साइज है, यानी कि यहां पे ऐसे हम ध्यान रखेंगे सीव नंबर स्मॉल होगा तो पार्टिकल साइज बड़ा होगा, है ना। बच्चा कई बार कंफ्यूज करता है, पार्टिकल साइज बिग होगा, यानी कि मैं बोलूं अगर सीव नंबर एक दस है और एक फोर्टी फोर है तो दस वाले का साइज कुछ इतना बड़ा बड़ा होगा और फोर्टी फोर वाले का साइज कुछ छोटा छोटा होगा। ठीक है ना, ये साइज बात समझ में आ रही है, क्लियर है। ये छलनी का एक पार्ट ले लिया, मान लो छलनी है तो छलनी का एक पार्ट से समझा रहा हूं मैं, ये इसके अंदर काफी महीन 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 हो जाएगा। बात समझ में आ रही है। तो सीव नंबर जितना छोटा पार्टिकल साइज उतना बड़ा। तो यहाँ पे सिंपल हमें दो बा-, दो बातों में इसको डिफाइन करना होता है, दस चवालीस, ठीक है। कोर्स पाउडर जो pass through the sieve number ten, जो दस से तो सब निकल जाए, लेकिन जब चवालीस से छाने तो केवल कितना फोर्टी परसेंट ही पास हो, ऐसे को हम लोग कोर्स पाउडर कहते हैं। मॉडरेटली कोर्स पाउडर बाईस साठ, a powder which all the particle pass through the sieve number twenty two, इसका मैश अपर्चर कितना होगा सेवन टेन माइक्रोमीटर।
ठीक है ना। तो मैश नंबर, आ, सीव नंबर 22 से तो निकल जाएगा and not more than 40% through the sieve number 60। Mesh aperture कितना है 250 माइक्रोमीटर। देखो जैसे सीव नंबर बढ़ता जा रहा है साइज क्या होता जा रहा है, छोटा होता जा रहा है, ठीक है। मॉडरेटली फाइन पाउडर 44 85, सीव नंबर 44 से पूरा निकल जाएगा बट 85 से केवल 40% ही छनेगा। फाइन पाउडर 85 से पूरा छन जाए, 120 से पूरा छन जाए, ठीक है। अब मैंने क्या कर दिया है इसको इजीली ताकि याद हो सके, तो ये देखो यहां पर क्या है, ये टेबल से तुम लोग याद कर सकते हो। कोर्स पाउडर में 1044, 10 से पूरा छन जाएगा, साइज कितना है माइक्रोमीटर में 1700 माइक्रोमीटर, और 44 से केवल 40% छनेगा। मॉडरेटली कोर्स पाउडर कौन, कौन सा कहलाएगा, जिसमें 22 नंबर से तो पूरा छन जाएगा लेकिन 60 नंबर की छलनी जब लगा देंगे तो उसमें से केवल 40% ही छनेगा। मॉडरेटली फाइन पाउडर में 44 नंबर से पूरा छन जाएगा बट 85 नंबर से केवल 40% छनेगा। और फाइन पाउडर और यहां पर ये स्पेसिफाई नहीं है यहां पर, ठीक है ना, कुछ लोग कर देते हैं स्पेसिफाई आगे 120 350 का, बट वो हमारे मतलब का नहीं है। यहाँ पे 85 120 से क्या होता है, पूरा पूरा छन जाता है। और ये इनके सबके क्या है, मैंने सीव के साइज दे दिए, यानी कि छलनी में जो उसका छेद होता है उसका छेद का साइज कितना होगा। क्लियर है बातें? तो इस तरीके से जो आईपी के 5 फॉर्म है इसको तुम लोग चाहे तो ऐसे याद कर लो या ये याद रख लो, और जो लैंग्वेज है एक ही पकड़ लो, यहां से इजीली लिख जाओगे, ठीक है ना। 10 से पूरा छन जाए, 44 से 40% छने, बस इसको बस याद कर लेना है। ये 5 कैटेगरी हमारे यहां खत्म हो जाती हैं। Then sieve standard, sieve standard से क्या मतलब है यहां पर कि एक सीव को कौन कौन सी चीजें डिफाइन करती हैं। एक छलनी जो है, अब देखो छोटी सी बात बताऊं मैं, जैसे एक छलनी है, सपोज ये छलनी है, तो इसमें क्या क्या चीजें देखी जाएंगी, जैसे कितने छेद हैं, ठीक है ना, और इसका साइज कितना है, ठीक है, ये सब चीजें देखी जाएंगी जब छानते हैं। अब मान लो पूरा तो, जैसे मान लो पूरा तो एरिया ये रहा, अब उसमें मोटे मोटे वायर लगे होंगे, सपोज अब साइज क्या है, मोटा मोटा अगर लगा हुआ है, अब मान लो मोटे मोटे वायर लगे हुए, तो देखो कितना ज्यादा एरिया तो वायर ने कवर कर लिया, इस पूरे एरिया में बहुत ज्यादा पार्ट तो वायर ने कवर कर लिया, छनने के लिए छेद बहुत कम बचे, तो ये कितना होता है। ये सारी बातें जो एक छलनी के बारे में डिफाइन की जाती हैं उसी को हम स्टैंडर्ड्स ऑफ सीव बोलते हैं। अब हर कंट्री का या कुछ अलग-अलग जो देश हैं वहां पे थोड़ा सा क्या है, कुछ अलग-अलग चलता है। तो सीव का सिंपल सा मतलब क्या है, sieves are the simplest and sieving is the most frequently used for size separation. Sieve क्या होते हैं, छलनी होती है और सबसे सिंपल मेथड है, और सीविंग बहुत आमतौर पे इस्तेमाल होने वाला एक क्या है, साइज सेपरेटर है, जिसके हम हेल्प से साइज को अलग-अलग करते हैं पाउडर के। कॉमन स्टैंडर्ड कौन-कौन से होते हैं, एक यूएसए का होता है, ये double double Taylor standard sieve series एक यूएसए की है, US standard sieve series USA की है, British standard sieve series UK की है और आईपी स्टैंडर्ड सीव सीरीज ये इंडिया की है। तो हम अपनी इंडिया को लेकर चलेंगे, यहाँ बात करेंगे। तो standards of sieve, sieve used for pharmacopoeial testing must match the following specification. ये सारी स्पेसिफिकेशन उसकी होनी चाहिए। एक सीव नंबर है ना, numbers of sieve, sieve number indicate the number of meshes per linear length of 2.4 centimetre. यानी कि यहां पर क्या है कि मेरे पास जैसे मान लो ये 2.54 सेंटीमीटर हो गया, ये 2.54 सेंटीमीटर हो गया, ये 2.54, ये 2.54। तो एक लीनियर मान लो इस तरह से है, तो 2.54 सेंटीमीटर का मैंने एक स्क्वायर ले लूंगा, तो उसमें कितनी 1 2 3 4 या 1 2 3 4 कितने मैशेस है ना, कितने ये खाने आ रहे हैं, वो कहलाता है नंबर ऑफ सीव्स। ठीक है, normal size of aperture, normal size of aperture indicate the distance between the adjacent wire. यहां पर क्या है, नॉर्मल साइज ऑफ अपर्चर का मतलब क्या हो गया कि दो वायर के बीच में, यानी कि इसके और इसके बीच में ये दूरी कितनी है, ये दूरी कितनी है, ये क्या कहलाता है, normal size, normal size of aperture, aperture का साइज कितना है। ठीक है, it represent the side of the square aperture, एक, ठीक है ना, एक स्क्वायर का साइड कितना है। IP 1990 gives the normal mesh aperture size for majority of sieves in millimetre और माइक्रोमीटर। जनरली हम लोग इसको किसमें नापते हैं, मिलीमीटर में और माइक्रोमीटर में। ये आपका वन मार्क्स क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नॉर्मल डायमीटर ऑफ वायर, अब हमने ये जो यहाँ पर डायमीटर इस्तेमाल किए है ना, मतलब ये जो वायर इस्तेमाल कर रखी है कि ये वायर है, ये वायर है, इसको अगर मैं ऐसे देखूं तो देखो सपोज ये वायर है तो इसका ये डायमीटर कितना वायर का है ना, ये जो मैंने यही वायर थोड़ा बड़ा दिखा दिया है, इस वायर को निकालूं तो इसका डायमीटर कितना है। तो normal diameter of the wire, wire mesh sieves are made from the wire, ये वायर से बनी होती है, हैविंग द स्पेसिफाइड डायमीटर, उसके कुछ खास डायमीटर्स होते हैं to give the suitable aperture size and sufficient strength to avoid distortion of the size. बहुत महीन लगा देंगे, छान देंगे, टूट सकता है, बहुत मोटे मोटे लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, जगह, ये जगह कम पड़ जाएंगी। तो हमें एक क्या देखना होता है कि छानते वक्त टूटे भी नहीं और ये पर्याप्त जगह भी हमारे को पर्याप्त मिल जाए जिससे कि चीजें छन जाए। अब आते हैं, ये नॉर्मल डायमीटर हो गया, अप्रॉक्सीमेट परसेंटेज सीविंग एरिया। अब ये वही चीज आ गई, सीविंग एरिया कितना है समझते हैं। ठीक है, देखो जरा, मैंने जैसे बताया कि सपोज हमारे पास एक ये है, ठीक है, इसमें मोटे मोटे वायर लगे हुए हैं, अब कितना कम बचा, और वहीं पे हमारे पास एक ये है, इसमें ये वाले वायर लगे हुए हैं। तो हम लोग साफ साफ देख सकते हैं, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच कर देंगे यहाँ पे। तो यहां पर कर लेते हैं, चलो ठीक है। तो यहां पर हम देख सकते हैं मोटे वायर होने की वजह से ये सीविंग एरिया जिनसे चीजें छनेंगी वो कम हो गया, पतले वायर होने की वजह से सीविंग एरिया, छनने वाला एरिया क्या हो गया, बढ़ गया। तो यह सिंपल सा कॉन्सेप्ट यही देना चाह रहा है यहां पर, approximate percentage sieving area, sieving area percentage कितना है टोटल एरिया के कंपैरिजन में। दिस स्टैंडर्ड एक्सप्रेसेस द, ये स्टैंडर्ड क्या बताता है, एक्सप्रेस करता है area of the mesh as a percentage of the total area of the sieve. Sieve का टोटल एरिया और इनका एक दो तीन, इनका एरिया देख लें अगर, इनका जब रेशो निकालते हैं हम लोग, ठीक है ना, टोटल एरिया ऑफ सीव, ठीक है, और ये मैश का एरिया कितना है, ठीक है ना। It depend on the size of the wire. अब ये किस किस पे डिपेंड करेगा भाई, साइज वायर मोटा है कि पतला है। Use for any particular sieve number and generally the sieving area is kept within the range of 35 से 40% to give suitable strength of the sieve. Generally हम लोग कितना रखते हैं कि जो सीव एरिया है वो 35 से 40% रहे, कि उसी वरना बहुत ज्यादा अंदर इससे ज्यादा एरिया होगा तो बहुत ज्यादा अपने अंदर से निकालेगा तो टूटने की संभावना इसकी बढ़ जाएंगी, इसकी मजबूती भी कम हो जाएगी। फिर बात समझ में आ रही है, यानी कि 30-40% मतलब कि हम इतना मोटा वायर इस्तेमाल करेंगे कि केवल ये जो एरिया है टोटल एरिया के कंपैरिजन में 35 से 40% ही बचे, इतना मोटा वायर इस्तेमाल करते हैं। बात समझ में आ रही है। Then aperture tolerance average size, some variation in aperture size is unavoidable. अब होता क्या है, हम लोग जैसे बना रहे हैं, सीव बनाई हमने, अब जो किनारे के वायर पता लगा एक वायर यहां आके लग गया, तो ये तो बहुत ज्यादा छोटे छोटे हो गए साइज, है ना। तो कुछ पार्ट या हिस्से ऐसे हैं कुन्ने उन्ने मिला करके या दाएं बाएं कई बार तार वार गलत लग जाती हैं, जिसको हम अवॉइड मतलब रोक नहीं सकते, उतना गड़बड़ होती होती है। तो यही है अपर्चर टॉलरेंस एवरेज साइज, कितनी गलती होने की संभावना है। तो कह रहा some variation in aperture size is unavoidable, हम उसको रोक नहीं सकते, होगा ही होगा। This variation is expressed as the percentage and known as the aperture tolerance average. ये इसको हम परसेंटेज में एक्सप्रेस करते हैं, ठीक है, कितना होता है वो अभी हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, अपर्चर टॉलरेंस एवरेज, ठीक है ना। ये पांच तरह के स्टैंडर्ड्स हैं जो एक पूरे मैश को क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं। क्लियर है बातें, ठीक है, बात समझ में आई। यानी कि एक छलनी की कह सकते हैं ये पांच खासियतें होती हैं जिसके आधार पे हम लोग चूज करते हैं कि कौन सी छलनी हमें इस्तेमाल करनी है। नेक्स्ट है अपने पास cyclone separator, ठीक है ना। एक तो छलनी की हेल्प से हम लोग पार्टिकल्स को सेपरेट कर लेते हैं, दूसरा अपने पास क्या है, cyclone separator. अब यहां पर अगेन देखें क्या है cyclone separator, इसका प्रिंसिपल क्या है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, यानी कि जब हवा धक्का लगेगी तो अभी हम देखेंगे जैसे जब कोई बस है ना ऐसे टर्न लेती है तो हम लोग ऐसे बाहर की तरफ धक्का लग जाता है ना, गाड़ी टर्न लेती है, तो वही चीज यहाँ पर होती है। हवा के साथ पार्टिकल आते हैं और वो बाहर की तरफ धक्का लगते हैं और वो अलग हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखो सम, चीजें समझनी है हमको। इसको समझने से पहले जो जो बच्चे बच्चों ने गेहूं को अलग होते हुए देखा है, गेहूं और भूसा अलग बनते हुए देखा है, अगर वो चीज दिमाग में सेट है तो बात समझ में आ जाएगी। बड़ी तेज उसके अंदर से हवा निकलती है तो जो भूसा वाला पार्ट है, तो जो भूसा वाला पार्ट है वो क्या होता है, वो हवा के साथ बाहर निकल आता है। भूसा एक तरफ गिर रहा होता है, गेहूं भारी होता है, वो नीचे आकर के गिर जाता है। तो भूसा यानी हल्का वाला पार्ट अलग और गेहूं वाला पार्ट अलग। सेम चीज यहां पर है, यहां पे वही चीज होती है। हम एक तरफ से क्या होता है टेंजेंशियली है ना, ये गोल गोल देख रहे हो, ये ये इस तरह से जाएगा, ये ऐसे करके गोल गोल घूमेगा। हम एक तरफ से तिरछे में वो डालते हैं, मिक्सचर डालते हैं पाउडर का। क्या डाल देंगे? पाउडर का मिक्सचर डाल देंगे। यहां से पाउडर का मिक्सचर डाला। इसमें जो भारी पाउडर होते हैं वो तो भाई ऐसे गोल गोल घूमते हुए नीचे गिर जाते हैं, और जो हल्के पाउडर होते हैं वो हवा के साथ इस तरह से बाहर निकल आते हैं। तो हल्का पाउडर हवा के साथ अलग हो जाएगा, भारी यानी मोटा दानेदार पाउडर वो नीचे गिर जाता है। इस तरीके से हम लोग क्या कर लेते हैं, सेपरेट कर लेते हैं। अच्छा, ये गोल गोल घूमता है साइक्लोन बवंडर की तरह। साइक्लोन मतलब क्या होता है? तूफान। तो ये साइक्लोन की तरह गोल गोल घूमता हुआ आता है, तो हम उसको जो गोल गोल वाला बाउंडर बनता है ना, दैट इज कॉल्ड साइक्लोन, एक तूफान को कहते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, cyclone separator. तो सिंपल कॉन्सेप्ट याद आ गया अब, या फिर कुछ ऐसा समझ लो, अब वो नहीं किया होगा तो तुम लोग कई बार क्या करते हो, सिंपल देखो समझो बात को, कॉन्सेप्ट क्या है। मूंगफली तो सबने खाई होगी, मूंगफली के दाने को ऐसे रगड़ते होगे, चने के दाने को रगड़ते होगे और रगड़ करके फिर ऐसे फूंक मारते हो तुम। बहुत इत, तुम्हारी फूंक इतनी तेज होती है कि उसका छिलका तो उड़ जाता है लेकिन दाना वहीं रह जाता है। ये क्या था? cyclone separator था। तुमने भी इसका इस्तेमाल किया, फूंक मारी, वो छिलका अलग हो गया और दाना वहीं का वहीं बैठ गया। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ है। अब क्लियर हो गया दिमाग में? बस यहाँ पे मशीन है यहाँ पर, तो चलते हैं आगे हम लोग। आओ देखो, तो यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स धक्का लगता है, is used to separate the solids, जो सॉलिड होते हैं उसको सेपरेट करने के लिए फ्रॉम द फ्लूइड. फ्लूइड मतलब जो air. The separation process depend not only on the particle size, जो सेपरेशन प्रोसेस होती है वो पार्टिकल साइज पर ही नहीं बल्कि but also depend on the density of particle. अब भाई पार्टिकल कोई बड़ा है लेकिन बहुत हल्का है तो उड़ जाएगा हवा के साथ वो, तो फिर छोटा है लेकिन भारी है तो बैठ जाएगा नीचे, ठीक है। तो डेंसिटी का फर्क पड़ता है यहाँ पर। Depending on the fluid velocity, हवा कितनी तेज चल रही है, the cyclone separator can be used to separate all types of particle. हम लोग फ्लूइड वेलोसिटी को चेंज कर करके अलग अलग पार्टिकल साइज को हम सेपरेट कर सकते हैं। कंस्ट्रक्शन वेरी सिंपल, ठीक है। हम्म, हम्म। एक मैंने बताया ना, ये इस तरह से रहता है, सिंपल रहता है, यहाँ से एक तरफ से हवा जाती है। अच्छा, कई बार क्या रहता है, थोड़ा सा कुछ चीजों में यहाँ पे हम पंखा भी लगा देते हैं, जैसे एग्जॉस्ट होता है ना, तो हवा को खींचता है और तेजी से, उससे क्या होगा, और तेजी से हवा बाहर निकलती है, तो हल्के पार्टिकल और जल्दी जल्दी अलग होते हैं और भारी पार्टिकल नीचे रह जाते हैं। कई बार यहाँ लगा देते हैं। सिंपल तीन चार चीजें हैं। एक कोन शेप का कंटेनर होता है, साइक्लोन बॉडी बोल देते हैं, कोनिकल सेक्शन होता है, ये यहाँ से डर्टी एयर, डर्टी एयर मतलब पार्टिकल वाली एयर डालते हैं तेजी तेजी से, इनलेट बोलते हैं इसे, गैस आउटलेट, आउटलेट ट्यूब, यहाँ से जो गैस है पार्टिकल के साथ वो बाहर आती है। क्लियर है? तो it consist of cylinder vessel, it has a conical base, conical base होता है, the upper part of the vessel is fitted with tangential inlet. जो इनलेट होता है टेंजेंट होता है, टेंजेंशियल डालेगा, जिससे कि साइक्लोन ऐसे गोल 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 बवंडर सा बने। जब बवंडर सा बनेगा तो ये भारी भारी पार्टिकल ऐसे बाहर निकल आएँगे इस तरफ से, है ना, यहाँ से इस तरफ से धक्का लग करके। Okay, and a fluid outlet, हवा के लिए एक आउटलेट बना हुआ होता है। The outlet of air is provided at the centre of the top. जो आउटलेट होता है वो सेंटर के टॉप पर प्रोवाइड किया जाता है। खत्म कहानी। वर्किंग देख लो, वर्किंग में कहीं ना कहीं समझाई दी मैंने। The solids to be separated are suspended in a stream of gas. Solid को हम लोग गैस में, यानी कि यूजली एयर होती है, उसके अंदर डाल देते हैं, ठीक है। जैसे मैं मतलब बहुत तेज हवा चल रही है, उसके अंदर सॉलिड डालते जाएँगे। Such a feed is introduced tangentially, ये तिरछा तिरछा चलता है, at very high velocity tangentially enter करता है हाई वेलोसिटी पर, so that rotatory movement take place. इससे क्या होता है, ऐसे गोल गोल मोशन आ जाता है। गोल गोल मोशन में भारी पार्टिकल को धक्का लग के ये बाहर होते रहेंगे, ठीक है। Take place within the vessel. The centrifugal force and vortexing, vortexing होती है ये जो बवंडर बन रहा है इस टाइप से, ठीक है ना, ये कुन्ने स्पीकर है ना, यहाँ पर जो गोल गोल बवंडर सा बन रहा है, that is called vortexing. Centrifugal force जो बाहर को धक्का लगाएगा और vortexing throws the solid to the wall, ये बाहर निकल करके, ठीक है, इस कंटेनर से आके चिप-, आ, टकराने लगेंगे, ठीक है। As the speed of air diminish, जैसे जैसे हवा की स्पीड कम होती जाएगी, the particle falls to the conical base. अब नीचे आते आते हवा की स्पीड कम हो जाती है तो पार्टिकल नीचे आते हैं, ठीक है। आगे आते हैं अब base and are discharge through the solid outlet, वहाँ से वो निकल जाते हैं। अब देखो होता क्या है, यहाँ पे लगती है एक्चुअली थोड़ी सी फिजिक्स। साइड में रफ्तार बहुत तेज होती है और बीच में प्रेशर ना कम हो जाता है, तो इस तरीके से होते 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 फाइनली फिर जो एयर होती है ये ऐसे फिर ऊपर को आती है और यहाँ से निकल जाती है। बीच में प्रेशर कम हो गया, साइड में जाता है, तो जब यहाँ पर फाइनली जब बीच में प्रेशर कम होता है तो यहाँ घूमती है और फिर बाहर निकल जाती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे लगती है फिजिक्स, तो हम वहाँ पे उस कॉन्सेप्ट पर नहीं जाएँगे, फिलहाल सिर्फ इतना समझेंगे हम लोग। इस प्लान को मैंने यहाँ लिख दिया है। Low pressure area created in the middle, middle में लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है of the cyclone, providing drag, इससे एक धक्का लगता है स्ट्रीम को टू मूव अपवर्ड, फिर वो धक्का लग के ऐसे फिर ऊपर को निकलती है। And exit through the outlet nozzle at the top, और बीच में ऊपर की तरफ जो नोजल लगा हुआ है, बाहर का पार्ट लगा हुआ है ऊपर, है ना, ये वाला, यहाँ से फिर ये बाहर को निकल जाती है।
क्लियर है? Fine particles may be carried away by liquid, liquid यानी कि फ्लूइड होना चाहिए, क्या होना चाहिए? फ्लूइड। जो फाइन पार्टिकल है वो फ्लूइड के द्वारा बाहर निकल जाते हैं and heavier collected from the bottom, और जो हैवियर होते हैं वो नीचे आ जाते हैं। ठीक है। A fan is used to push और suck the gas through the cyclone in some cases. कुछ केसेस में हम लोग यहां पर फैन का इस्तेमाल करते हैं ना, यहां पर किसका इस्तेमाल करेंगे? फैन का, जो खींचेगा हवा को, इससे और तेजी से क्या होगा, काम होगा हमारा और जल्दी हो जाएगा। एप्लीकेशन देख लें, cyclone separator use to separate the solid from gas, solid को गैस से सेपरेट करने के लिए। It is also used for size separation of solid in liquids, ठीक है ना, यानी कि गैस से अलग करने के लिए, साइज सेपरेट करने के लिए जो हम लोग कर रहे हैं वो तो करना ही करना है। It is used for separating the heavy and coarse fraction from the fine dust, dust को अलग करना चाहते हैं हम लोग, फार्मास्यूटिकल में तो है ही। उसके अलावा क्या क्या है, use in industrial level to remove particle from the smoke, जो स्मोक बनता है उसके अंदर से पार्टिकल को, डस्ट को अलग करने के लिए। Use to control air pollution because removal of particulate matter, particulate matter होते हैं आ, हवा में जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं उनको कई बार अलग करने के लिए भी इस cyclone separator का इस्तेमाल किया जाता है। तो यानी सीधी सी बात है, जहां जहां पर हवा और सॉलिड पार्टिकल मिक्सअप हो रखे हैं, है ना, जैसे वहां वहां हम लोग cyclone separator का इस्तेमाल करते हैं। क्लियर है। और हमारा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में तो साइज सेपरेट करने के लिए कर ही रहे हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। और ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाता है। ठीक है, तो ध्यान रखना, छोटा चैप्टर था, समझने वाला था। एक बार ये चैप्टर्स ऐसे हैं, फोकस दे करके बेटा एक बार अच्छे से समझ लो, फिर ये छप गए यहां पर, फिर कुछ नहीं करना तुमको। ठीक है, प्रिंसिपल में एक लाइन लिख दूंगा ना, it works on the principle of centrifugal force का पर्याप्त है, ज्यादा मत लिखो। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। करना क्या है वो तो तुमको पता ही है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। बाद बाकी ये मेरा नंबर है, कोई हेल्प चाहिए तो ये अपना ऐप है, ठीक है, पढ़ाई को और अच्छा करना चाहते हो तो, और रिवीजन करते रहना है। All the best.